हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आप ही अपने यूट्यूब चैनल बीइंग पहाड़ी में। और ये जो Video रहेगा हिमाचल प्रदेश जीके सीरीज़ का चौथा Video रहेगा। उससे पहले जो है मैं तीन Video अपलोड कर चुका हूँ, पार्ट एक दो तीन। अगर आपने वो Video नहीं देखे हैं तो ज़रूर से वो Video देखें। और चलिए आज का Video शुरू करते हैं। तो इस Video में आप बात करेंगे हम वैली ऑफ हिमाचल प्रदेश। जैसा कि आप सभी जानते हैं हिमाचल प्रदेश जीके के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें जो है एक ना एक प्रश्न वैली से रिलेटेड रहता है। तो आज के इस Video में हम जो है इंपॉर्टेंट वैली के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि कौन सी वैली जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और क्या उसका नाम है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चंबा डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सी वैली है। तो सबसे पहले बहुत फेमस रहती है चुराह घाटी। चुराह घाटी जो है चंबा में पाई जाती है। और दूसरी जो वैली है वो है चंबा वैली। तो इसके नाम से ये पता लग रहा है कि चंबा वैली चंबा में ही है, जबकि रावी वैली, रावी वैली जो है वो भी चंबा में है। और जो है बंदर घाटी या मंकी वैली के नाम से जानी जाती है, ये भी चंबा में है। तो आपने चंबा से रिलेटेड जो है चार वैलियाँ याद रखनी है। उसके बाद हम बात करेंगे लाहौल स्पीति से। लाहौल स्पीति की जो वैलियाँ हैं उसमें सबसे कंफ्यूज करने वाला रहता है मुलंग वैली। तो ये जो है मुलंग और मुलगांव में अंतर रहता है, जबकि मुलंग जो है वैली लाहौल स्पीति में है और जो है मुलगांव वैली वो किन्नौर में है। तो इसी के साथ कंफ्यूज ना हो, इसे जल्द से जल्द याद कर ले ताकि आने वाले एग्जाम में आप इस क्वेश्चन को देख के आंसर गलत टिक ना करो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चंद्रा वैली की, क्योंकि चंद्रा नदी जो है लाहौल स्पीति से निकलती है तो याद करना आसान रहेगा। चंद्रा वैली जो है लाहौल स्पीति में है। उसी तरीके से भागा, भागा घाटी भी भागा लाहौल स्पीति में है और भागा नदी भी लाहौल स्पीति में ही निकलती है। बात करेंगे लाहौल स्पीति का अन्य नाम जो है वो पतन खाड़ी भी है। तो देखेंगे आपकी जो है पतन वैली जो है लाहौल स्पीति में पाई जाती है। उसी तरीके से जो है लिंगटी वैली, लिंगटी वैली जो है वो भी लाहौल स्पीति में है। उसी तरीके से इस वैली के बारे में हमने पहले बात कर चुके हैं। अब जो है पिन वैली, बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है कि पिन वैली कहाँ है और पिन नेशनल पार्क कहाँ है, पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ है। तो जो पिन वैली है वो लाहौल स्पीति में है। नेक्स्ट जो है बात करेंगे हम किन्नौर की। किन्नौर में जो वैलीज हैं वो है पहली बसपा वैली, ठीक है। दूसरी जो वैली है वो है सांगला वैली। इसी के साथ तीसरी वैली जो है वो है हांगरांग घाटी किन्नौर, रूपा वैली किन्नौर, मुलगांव वैली किन्नौर और जो है मुलंग वैली, मुलगांव वैली किन्नौर। इसी तरीके से आप देख सकते हैं ये जो कंफ्यूज करने वाले रहते हैं, एक ये हो गया और जो है एक ये हो गया। आपने जो है इनकी स्पेलिंग देख लेनी है और इन्हें ढंग से समझ लेना है कि कौन सी वैली जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। बात करेंगे हम चौथे पॉइंट की, तो ये जो है बात करेंगे हम मंडी की बात करेंगे। तो बलाह घाटी मंडी में है, सबसे उपजाऊ घाटी के नाम से जाना जाता है बलाह घाटी को। उसी तरीके से जो है चौंतड़ा, चौंतड़ा वैली की बात करेंगे हम तो ये जो है आ, मंडी में है, जबकि चौंतो वैली, चौंतो वैली के बारे में बात करेंगे तो चौंतो जो है वो बिलासपुर में है। उसी तरीके से जो है चुहार बैटी वैली वो भी मंडी में है। और बात करेंगे हम संधोल की, तो संधोल जो है वो भी मंडी में है। और संधोल से ही आपने देखा होगा कि ये जो है ब्यास नदी एंटर करती है। इसी तरीके से जो है अमला बिमला, इमला बिमला आता है, तो ये जो है ये भी जो है मंडी में पाई जाती है इमला बिमला घाटी।
कुल्लू में सिर्फ आपको दो मेन घाटियाँ याद करनी है, एक जो है सिराज कुल्लू में है, पार्वती भी कुल्लू में है। तो कुल्लू में जो हो गई सिराज वैली और पार्वती वैली। शिमला में बात करेंगे हम पब्बर की, जो पब्बर वैली है और एक जो है रोडू वैली है। पब-, पब्बर से आता है धोखरे का दान कहाँ मिलता है, तो ये जो है पब्बर घाटी में मिलता है। उसी तरीके से सिरमौर की बात करेंगे हम, क्यारदान दून सिरमौर और पोंटा घाटी सिरमौर, याद कर लेना है क्यारदान दून सिरमौर और पोंटा घाटी सिरमौर। जबकि आठवें की बात करेंगे हम सोलन, सोलन में जो है कुनिहार घाटी सिरमौर सोलन में पाई जाती है, दून सपरून सोलन में, दून सपरून एक साथ याद करना है, दून सपरून सोलन। उसी तरीके से कांगड़ा की बात करेंगे हम तो बड़ा बंगाल वैली जो है यहाँ से रावी नदी निकलती है, ये कांगड़ा घाटी में पाई जाती है। बात करेंगे हम बिलासपुर में, तो ये धामी वैली है वो बिलासपुर में है, इसे बंदला भी कहा जाता है। स्वान वैली जो है ऊना में पाई जाती है, दुख का दरिया स्वान के नाम से जाना जाता है। उसी तरीके से देखेंगे हम जो गारा घाटी है वो लाहौल स्पीति में है और गारा घाटी को जो है चंद्र घाटी के नाम से जाना जाता है। जबकि गंबर घाटी, जो गंबर घाटी है वो सोलन में है और दाबी घाटी की बात करेंगे हम तो ये बिलासपुर में है और ये जो है बहादुरपुर और बंदला के बीच जो है दाबी घाटी पाई जाती है, यानी कि ये दाबी घाटी है तो एक साइड इसके बहादुरपुर है और दूसरी तरफ जो है बंदला घाटी है। तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी को ये Video पसंद आया होगा। अगर आपको ये Video पसंद आया है तो ज़रूर से Video Like करें, चैनल Subscribe करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी Video Share करें और जल्दी नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड कर दिया जाएगा। जो नेक्स्ट पार्ट रहेगा वो रिलेटेड रहेगा architecture of temples in Himachal Pradesh. Thank you and have a good day.